पब्लिक सर्विस सोसाइटी आप सभी लोगों का हमारे इस यूटीब चैनल पे हार्दिक अभिनंदन है मुँपर कड़वा बोलने वाले लोग कभी धोका नहीं देते हैं डरना तो मीठे बोलने वालों से चाहिए जो दिल में नफरत पालते हैं और वक्त के साथ बदल जाते हैं जान तक देने की बात करते हैं यहाँ पर लोग यकिन मानिये हुजूर दुआ तक दिल से नहीं देते लोग बुराई कैसी भी हो उसका अंतिम संसकार अच्छा ही करती है किसी अच्छे इंसान से कोई गलती हो सेहन कर लो क्योंकि मोती अगर कचड़े में भिगर जाये तो भी कीमती ही रहता है आदर उसी का करो जो उसका अधिकारी हो अब चाहे वो पुरुस हो या फिर कोई नारी हो जिन्दगी में किसी बुरे दिन से रुबर हो जातो इतना है उसला जरूर रखना कि दिन बुरा था जिन्दगी नहीं जब कोई दिल दुखाए तो चुप रहना सिखिए क्योंकि जिने हम जवाब नहीं देते हैं उन्हें वक्त जवाब देता है खुश रहना है तो पांच बातों पर ध्यान दे बीते हुए वक्त को भूलें वर्तमान में जियें भविश की चिंता ना करें खुद की तुन न दूसरों से करना बंद कर दें अपने काम को तामना बन करें रिष्टा दोस्ती और प्रेम उसी के साथ रखना जो तुमारे हासी के पीछे का दर्द और गुर्से के पीछे का प्यार और मौन के पीछे की वज़ा समझ सके जीवन में कुछ दोस्त कांच और पर्चाई जैसे रखिये क्योंकि कांच कभी जूट नहीं बोलता और पर्चाई कभी साथ नहीं छोड़ता भगवान का संतुलन भी कितना अजीव है सव किलो अनाच का बोरा जो उठा सकता है वह खरीद नहीं सकता और जो खरीद सकता है वह उठा नहीं सकता इंसान के गुरूर की अवकात बस इतनी सी है कि न पहली बार खुद नहां पाता है न आखरी बार खुद नहां सकता है दुआ कभी साथ नहीं छोड़ती और बद दुआ कभी फीचा नहीं छोड़ती जो दोगे वही लोट कराएगा फिर चाहे हुआ इज्जत हो या फिर धोखा जिसे तुम्हारी जरूरत ना हो फिर भी जो तुमसे रिस्ता निभाए ऐसा रिस्ता किसी खुश नसीब को ही मिलता है नसीब जिनके उचे और मस्त होते हैं इंतिहान भी उनके जबजस्त होते हैं घमंड में मत रहिए अर्ष से फर्थ तक आने में वर्थ नहीं लगता कठिन समय में समझदार व्यक्ति रास्ता खोशता है और कमजोर व्यक्ति बहाना मौका सबको मिलता है वक्त सबका आता है कोई चाल चल जाता है तो कोई बर्दास करता है मुश्किल इस दुनिया में कुछ भी नहीं फिर भी लोग अपने इरादे बदल लेते हैं अगर सचे दिल से वो चाहत हो कुछ पाने की तो रास्ते की पत्थर भी अपनी जगह छोड़ देते हैं रिष्टे तोड़ने तो नहीं चाहिए लेकिन जहां कदर नहों वहां निभाने भी नहीं चाहिए इंसान खुद की गलती पर अच्छा वकील बन जाता है और दूसरों की गलती पर सीधा जज बन जाता है जो आपके साथ बुरे हैं उनके साथ न अच्छे रहो न बुरे सिर्फ उनसे दूर रहो कुछ बनना ही है तो समुंदर बनिये लोगों के पसीने छुपने चाहिए आपकी अवकाद नापने के लिए सूर मचाने से सूर्किया नहीं मिलती जनाव कर्म ऐसे करिए कि खामोसी भी अखबारों में छप जाए उत्तम से सर्वत्तम वही हुआ है जिसने आलोचनाओं को सुना है और साहा है हर काम को तीन अवस्थाओं से गुजरना होता है उपहास, विरोज, और स्विक्रिती तुम्हारी जिंदगी में होने वाले हर चीज के जिम्यदार तुम हो इस बात को जितनी जल्दी मान लोगे जिंदगी उतनी बहतर हो जाएगी वीनर कोई और नहीं बलकि वही लूजर होता है जो हारने के बाद एक बार फिर से प्रयास करता है आइसी कोई मन्जिल हैं ठीजर, बार भार नहीं डपना प्रुम्हारी और मन्जिल से लिसा वह औरियां हालो हालो हाहा ऐसी कोई मंजिल नहीं जहां तक पहुँचने का कोई रास्ता न हो उतार चड़ाव के बाद भी अगर कोई वेक्ति आपका साथ न छोड़े तो उस वेक्ति की कद्र हमेशा करना खुसियों के रास्ते कहा होते हैं सहाब खुस रहना भी अपने आप एक रास्ता है दुनिया की सबसे बेहतरिन दवाई है जिम्मेदारी एक बार पी ली जिये सहाब जिन्दगी भर ठकने नहीं देगी समय जब नेड़े करता है तब गवाहों की जरुरत नहीं होती सीखना बंद तो जीतना बंद, उनर है तो कदर है हाँ सले के तरकस में कोशिस का एक तीद जिन्दा रखो हार जाओ चाहे जिन्दगी में सब कुछ मगर जीतने की उम्मीद जिन्दा रखो हमें पूरी आसा है कि आपको यह चैनल जरूर पसंद आया होगा तो सो प्लीज इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और सेर कीजिए जानिवाद